जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। कई बार क्या होता है कि हमको जब किसी विषय के ऊपर बात करनी होती है और हमको उस विषय के बारे में अधिक जानकारी नहीं होती, तो हमारे मुंह से मतलब अमूमन अनाप शनाप चीज़ें निकल जाती हैं। ऐसी चीज़ें निकल जाती हैं जिनका शायद कि उस जगह पर बोलने का कोई तर्क भी नहीं होता, कोई मतलब भी नहीं होता और आखिरी में कोई अर्थ भी नहीं निकलता। और ऐसा ही कुछ अभी हुआ है हमारे कांग्रेस के, मतलब राजकुमार ही कहना चाहिए, प्रेसिडेंट तो क्या ही कहें, क्योंकि प्रेसिडेंट तो फिर भी बदल जाते हैं, राजकुमार नहीं बदलते। तो कांग्रेस के जो राजकुमार हैं उनके मुंह से दरअसल महिला सशक्तिकरण के ऊपर वो बात कर रहे थे और उस तरफ बात करते करते उन्होंने एक स्टेटमेंट दी है। सबसे पहले तो आप वो स्टेटमेंट सुने, उसके बाद आपको भी समझ में आएगा कि हम लोग किस बारे में बात कर रहे हैं।
आपने देखा होगा, अभी गांधी जी की फोटो देखी आपने, गांधी जी के साथ आपको तीन चार महिलाएं दिखेंगी ही दिखेंगी, सही? मोहन भागवत के साथ आपने किसी महिला की फोटो देखी है? कभी देखी है? हो ही नहीं सकता।
अब आप ज़रा खुद सोचिए कि यहाँ पर ये क्या कहना चाह रहे थे और इनके क्या मुंह से निकला है और इनका क्या अर्थ हो सकता है, आप ज़रा सोच के बताइए। क्योंकि देखिए, महिला सशक्तिकरण की हम बात कर रहे हैं तब हम नौकरियों की बात कर सकते हैं, किस प्रकार से महिलाएं इंडिपेंडेंट हो रही हैं हम उसकी बात कर सकते हैं, किस प्रकार से महिलाएं आज हर एक क्षेत्र में आगे बढ़ रही हैं हम उसकी बात कर सकते हैं, किस प्रकार से वो स्वावलंबी होते हुए हर एक चीज़ को अपने तरीके से हैंडल करने लगी उसके बारे में बात कर सकते हैं। लेकिन नहीं, हम बात किसके बारे में कर रहे हैं कि भाई देखिए, महात्मा गांधी जी के साथ हमेशा तीन चार महिलाएं चलती थीं और मोहन भागवत जी के साथ एक भी महिला नहीं चलती। मतलब इसका तर्क ही समझ में नहीं आ रहा है कि क्या तर्क इसके थ्रू वो देना चाह रहे थे। या तो आप ये देना चाह रहे हो कि भाई मोहन भागवत के साथ एक भी लड़की नहीं रहती और देखो महात्मा गांधी जी लड़कियों के साथ रहते थे। भाई महात्मा गांधी के बारे में आप बात कर रहे हो, कम से कम सोच समझ के तो बोलो। वो आलू सोने वाला जो इनका पूरा वीडियो वायरल हुआ था कि इधर से आलू डालो उधर से सोना निकलेगा, उसका भी तात्पर्य कुछ और था। लेकिन क्या है, इनके बोलने का तरीका कुछ ऐसा है कि इनके जो विरोधी हैं वो इनके इन्हीं बयानों को तोड़ मरोड़ के इनके खिलाफ कुछ इस तरीके से इस्तेमाल करते हैं कि बस इनका ही बंटाधार हो जाता है। लेकिन इसमें एक सबसे बड़ी बात यह आ जाती है कि भाई आखिर अगर आप किसी चीज़ को लेकर इतने ज़्यादा समझदार हो कि भाई आप समझ सकते हो, आप प्रेसिडेंट हो किसी के, सॉरी सॉरी राजकुमार हो आप किसी पार्टी के, तो आपको खुद समझना चाहिए कि आप क्या चीज़ कैसे बोल रहे हो। लेकिन क्या है कि इनकी इन्हीं सब चीज़ों का लिए ना थोड़ा सा सोशल मीडिया भी मुझे लगता है कि ज़िम्मेदार है। अब जैसे कि मैं आपको दिखाऊँ तो इस समय ये देखिए ट्रेंडिंग पेज के ऊपर ये हैशटैग पप्पू जो है ट्रेंड कर रहा है। अब हम जब इसको टच करते हैं तो पेज खुलेगा। अब जब ये पेज खुला तो देखिए सबसे ऊपर किसकी फ़ोटो आ रही है, राहुल गांधी की। मतलब ये क्या हरकत होती है भाई, सोशल मीडिया को क्या समझ में नहीं आता क्या? बहरहाल हम रिएक्शन ही देख लेते हैं, अब यहाँ तक आ गए हैं तो। सबसे पहले अनिल कपूर नाम के ट्विटर हैंडल लिखा है, Pappu targeting our own industrialist. ये बात तो खैर मुझे भी लगती है, जो लोग नौकरी दे रहे हैं भारतीयों को, आप उन्हीं की, खैर जब ये सत्ता में आएंगे तब ये भी, इनके भी राग बदल जाएंगे। नरेंद्र मेनन लिखते हैं, great leader by standards of INC Pappu. अच्छा जी। इसके आगे अनु लिखते हैं, according to Pappu Mahatma Gandhi old version और न्यू वर्जन। ये महात्मा गांधी जी हैं और ये शशि थरूर जी हैं। ओहो <clears throat> महिला सशक्तिकरण हो रहा है ये।
यहाँ पर मोदी जी की बुराई करी है बॉबी ने, ये लिखते हैं कि भाई एवरी टाइम मोदी जी मतलब जब भी इकोनॉमी नीचे जाती है तो मोदी जी सोने चले जाते हैं। इसी के आगे अब ये एक वीडियो पोस्ट किया गया मयंक के द्वारा, इनको मतलब ये देखिए किताब का अनावरण कर रहे हैं, पर भाई साहब को यही नहीं पता, आजू बाजू के लोगों को देखिए वो लोग किताब का कवर पकड़े हुए हैं, यहाँ पे भाई साहब को पता ही नहीं, खबर ही नहीं है कि आखिर चल क्या रहा है। फिर इन महिला की नज़र पड़ती है तो ये बोलती हैं अरे ये बुक नहीं है ज्ञानी। <laughs> इसके बाद देखिए ये महिला सशक्तिकरण करेंगे, सही बात है। Best comedian Pappu, Pappu is my inspiration. यहाँ पर कृष्णा ने लिखा है कि आप मेरे लिए प्रेरणा स्रोत हो, मेरे जीवन में जब भी निराशा आती है और आत्महत्या करने की रक्षा इच्छा होती है तब मैं आपका Twitter अकाउंट खोल लेता हूँ, देखकर तसल्ली होती है कि आप जैसा जलील इंसान बेशर्मी के साथ जिंदा रहता है तो फिर मैं भी अपने कामों को अच्छा कर सकता हूँ। ठीक है भैया। बॉबी लिखते हैं the real Pappu who hides every time and fear of Rahul Gandhi. अच्छा जी, मतलब ये नरेंद्र मोदी जी जो हैं वो राहुल गांधी जी से डरते हैं, बढ़िया है, सपने की दुनिया में रहो। राघव लिखते हैं Pappu's comments on Bhagwat ji, here is an example of Mahatma Gandhi ji. In the year 1946, Gandhiji asked his 19-year-old great niece Manu to sleep in the bed in order to test his sexual desire and vows of celibacy. इसके बारे में मैं कोई टिप्पणी नहीं करूंगा। अच्छा, ये एक तस्वीर है जो काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रही है, मैंने इसके बारे में खोल के देखा भी। इसमें लिखा है we should actually be very grateful to you for making all of us aware of the true colours of your yours, keep doing it. दरअसल इसमें इनके ऊपर एलिगेशन ये लगाए जा रहे हैं कि ये जो तस्वीर है सुमित की, इस तस्वीर में सुमित गले में पहने हुए हैं एक लॉकेट जिसमें कि ओम भग-, ओम लिखा हुआ है, और इसी तस्वीर को जब राहुल गांधी ने ट्वीट किया है तो इसमें ओम काट दिया गया है, ऐसा कहा जा रहा है। मैंने, मुझे लगा भाई Twitter पे क्या होता है, कई बार तस्वीर ट्वीट के साथ फोटो छोटी होकर दिखती है, तो मुझे लगा शायद छोटी होकर दिख रही हो, पर मैंने जब ट्वीट खोल के देखा तो इन्होंने वाकई में क्रॉप करके लगाया था। दूसरी तस्वीर है ये, ये शटर स्टॉक से उठाई गई जिसमें गणेश जी बैठे हुए हैं और इसमें से गणेश जी को हटा दिया गया। बाकी आप लोग सब समझदार हैं। अ, इसके आगे ये वही वीडियो है, सेल्फ डिस्ट्रक्टिव इडियट, मतलब ऐसा। इसके आगे पद्मजा ने ट्वीट किया है कि Pappu is self destructive idiot, मतलब खुद ही का गोल करने में लगे रहता बंदा। अ, संभव नायर लिखते हैं what you want to say mister Rahul Gandhi, Yuvraj of Congress party, you think before you speak on dais and rallies, if don't then please think brother, you see your age, time is less for you to do something for INC party. बहुत कुछ कर दिया उन्होंने भाजपा के लिए, कांग्रेस के लिए नहीं कर रहे हैं वो। एपिटोम ऑफ कमिटमेंट है। अच्छा, यहाँ पर पीएम मोदी और सीएम योगी के बारे में बात की गई है। Why everyone is calling him Pappu, यहाँ पर पप्पू खुद ही सोचते हुए दिख रहे हैं। Dear Twitter support, can you please tell me while clicking on trending hashtag Pappu, why mister Rahul Gandhi's profile pic appearing, I condemn this, please rectify. यहाँ पर मैंने भी आपको यही चीज़ बताई थी ना। संजय लिखते हैं Raga by his Pappu mindset open the debate about Gandhiji on a dimension that was less debated and ignored by almost all political sides, but truth has always a way around sooner or later. मतलब आज नहीं तो कल सच निकल कर सामने आ ही जाता है। Women's empowerment according to Pappu. अच्छा, ये जॉनी सिंस भैया की फ़ोटो लगाई गई है, ठीक है भैया। ये simply Pappu, new game of Pappu, Amar Akbar Anthony. अच्छा, आजकल कश्मीरी पंडित बन गए बादा भैया। There is a reason why he is called Pappu. अच्छा, ये वीडियो हमने देख लिया है। BJP star campaigner Rahul Gandhi ji.
बात सौ टका खरी खरी। यदि राहुल गांधी कभी पीएम बने तो उन पर पप्पू का ठप्पा हट जाएगा और 130 करोड़ भारतीयों पर लग जाएगा। ये भी ठीक है अपनी जगह पर। तो इस तरीके से लोग हैं जो कि रिएक्ट करते हुए दिखाई दे रहे हैं कि किस प्रकार से यहाँ पर राहुल गांधी ने अपनी बात को कहा है और क्या कुछ कहा है इसी को लेकर। लेकिन देखिए, ऐसा समझना हमको ही पड़ेगा कि चीज़ें जो हैं थोड़ी सी कठिन है असल में राहुल गांधी के लिए। उनको विरासत में तो काफ़ी कुछ मिल गया, लेकिन विरासत को आगे बढ़ाने के लिए थोड़ा बहुत दिमाग चाहिए रहता है। और सबसे बड़ी बात, जैसा कि कहा गया है कि एक लायक लड़का अगर होगा तो वो अपनी विरासत खुद बना लेगा और एक नालायक अपनी विरासत को मिटा देगा। जिस प्रकार से कांग्रेस का हश्र पिछले कुछ समय में देखने को मिल रहा है, उससे सभी को एक संकेत मिल रहा है कि किस प्रकार से ये पार्टी आगे बढ़ रही है। तो यहाँ पर सवाल तो सभी के सामने है, लेकिन जवाब कोई देने की परिस्थिति में नहीं है। जवाब भी सबके पास है, लेकिन जवाब देने की परिस्थिति में कोई नहीं, क्योंकि अभी कुछ समय पहले या कुछ नेताओं ने चिट्ठी लिख के कहा था कि भैया कांग्रेस के नए प्रेसिडेंट के लिए ऐसा होना चाहिए, वैसा होना चाहिए। तो उसके बाद जिस प्रकार की फटकार पड़ी थी इनको, उससे जाहिर सी बात है सभी लोग, जो लोग अभी अपना भविष्य देख रहे हैं कांग्रेस के अंदर, उन लोगों के भी कान खड़े हो गए कि यार क्यों बोले हम लोग इस बारे में, अंधेरे नगरी अंधेरे राजा, वो वाली कहानी यहाँ पर चल रही है, टके से भाजी टके से रखा जा। अब कैसे इस चीज़ से उबार सकते हैं, ये तो हमें तब सोचना चाहिए था जब कांग्रेस में वरिष्ठ नेता लोग काफ़ी सक्रिय थे। अब आज जब कांग्रेस एक ढलती हुई, मतलब ढलती ढलान के ऊपर खड़े हुए हैं, नीचे की तरफ ही जाते जा रहे हैं, तो ऐसे में कई बड़े नेता जो हैं वो भी कांग्रेस के अंदर अब अपना भरोसा खोते जा रहे हैं। बोल बस इसलिए नहीं रहे हैं क्योंकि बोलेंगे तो कहीं कुछ ना कुछ लेने के देने ना पड़ जाए। आपका क्या कहना है इस मामले में, मुझे comment करके ज़रूर बताइएगा। मेरे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।